नमस्कार दोस्तों, मैं अनुज कुमार आपके अपने YouTube channel JAGRAV ACADEMY पर फिर से स्वागत करता हूं। और दोस्तों आज हम फिर से लेकर आए हैं top ten current affairs का ये सेशन। तो दोस्तों जितने भी हमारे नए साथी जुड़ रहे हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा JAGRAV ACADEMY को और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आपको मिलते रहें लेटेस्ट अपडेट्स। तो दोस्तों सेशन शुरू करने से पहले एक नज़र डाल लेते हैं कोट पर। तो दोस्तों आज का कोट है हमारा, only I can change my life, no one can do it for me. तो दोस्तों अब आप समझ ही गए होंगे कि केवल आप ही हैं जो अपने जीवन को बदल सकते हैं, कोई भी आपके लिए ये कार्य नहीं करेगा। यानी कि आपको अगर सही सफलता चाहिए, आगे बढ़ना है तो खुद से ही मेहनत करनी होगी, किसी और की मेहनत आपके काम नहीं आएगी। तो दोस्तों इसी मोटिवेशन के साथ शुरू करते हैं आज के top ten current affairs. Question number one, प्रवासी मजदूरों के लिए किस राज्य ने चरण पादुका पहल शुरू की है? ऑप्शन है हमारे पास A Uttar Pradesh, B Bihar, C Madhya Pradesh, D Chhattisgarh. तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी मध्य प्रदेश। यानी मध्य प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा जितने भी वहाँ पर प्रवासी मजदूर हैं उनके लिए चरण पादुका पहल शुरू की गई है। तो दोस्तों आइए जानते हैं कि इस स्कीम में क्या स्पेशल है। दोस्तों चरण पादुका पहल के अंतर्गत जितने भी प्रवासी मजदूर हैं जो राज्य में फंसे हुए हैं दोस्तों उनके लिए शूज और स्लीपर्स प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। और ज़्यादातर जगहों पर जो इस पहल को शुरू किया गया है वहाँ पर पुलिस इस पहल में लगी हुई है। और जो इसका जो उद्देश्य है, जितने भी प्रवासी हैं उनको सम्मानजनक अपने जो नेटिव लैंड है यानी कि अपना जो घर है वहाँ पर भेजना है। इसी के साथ दोस्तों बात करते हैं मध्य प्रदेश की। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान, गवर्नर हैं लालजी टंडन। और दोस्तों मध्य प्रदेश राज्य की स्थापना हुई थी एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में। तो दोस्तों इसी के साथ बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question number two, federation of Indian export organisation के अनुसार चालू वित्त वर्ष के लिए निर्यात में डैश प्रतिशत की गिरावट का अनुमान है। ऑप्शन है हमारे पास A twenty percent, B fifteen percent, C ten percent और डी ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए ट्वेंटी परसेंट, यानी कि बीस प्रतिशत की गिरावट का अनुमान है। तो आइए जानते हैं इससे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। दोस्तों federation of Indian export organisation ने एक रिपोर्ट जनरेट की और इस रिपोर्ट के द्वारा ये बताया कि जो एक्सपोर्ट है चालू वित्त वर्ष में उसमें ट्वेंटी परसेंट की कमी यानी गिरावट देखी जाएगी। और दोस्तों ये करीब पचास से साठ बिलियन के व्यापार को प्रभावित करेगा, यानी कि जो भी एक्सपोर्ट किया जाता है। दोस्तों इसी के साथ इन्होंने इंपोर्ट में भी कमी यानी कि गिरावट का अनुमान बताया है। दोस्तों बात करें जो एक्सपोर्ट के द्वारा जो व्यापार होता है वो 12 परसेंट है किसके, इंडिया के जीडीपी के, और इससे करीब 320 बिलियन यूएस डॉलर की अर्निंग होती है फॉरेन एक्सचेंज के रूप में। बात करें दोस्तों federation of Indian export organisation की, इसकी स्थापना हुई थी 1965 में। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में। प्रेसिडेंट हैं शरद कुमार सराफ, वाइस प्रेसिडेंट हैं महेश कयाल और डायरेक्टर जनरल और सीईओ हैं डॉक्टर अजय सहाय। तो दोस्तों इसी के साथ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थ्री, नाबार्ड द्वारा सहकारी बैंकों और आरआरबीज को कितना फंड जारी किया गया है? ऑप्शन हैं ए पच्चीस हज़ार करोड़, बी बीस हज़ार पाँच सौ करोड़, सी सत्रह हज़ार पाँच सौ करोड़ और डी बीस हज़ार करोड़। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी बीस हज़ार पाँच सौ करोड़ का जो फंड है वो सहकारी बैंक और रीजनल रूरल बैंक्स को जारी किया गया है। तो आइए जानते हैं इससे जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। दोस्तों बात करें ये जो फंड जो जारी किया गया है कोऑपरेटिव बैंक्स और रीजनल रूरल बैंक्स को, दोस्तों इससे पहले एक प्लान आया था स्पेशल रिफाइनेंस प्लान आरबीआई के द्वारा। उसके तहत दोस्तों पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए का जो फंड था रिलीज किया जाना था cooperative banks, regional rural banks और इसी के साथ ही दोस्तों माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस को। तो दोस्तों उसी के तहत ये फंड रिलीज किया गया है, जिसमें से पंद्रह हज़ार दो सौ करोड़ कोऑपरेटिव बैंक्स को और तिरपन सौ करोड़ आरआरबीज को दिया गया है, जिससे कि जो लिक्विडिटी फैसिलिटीज़ हैं वो सुगम बनाई जा सकें। बात करें दोस्तों नाबार्ड की national bank for agriculture and rural development की, इसकी स्थापना हुई थी 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी में। इसके चेयरमैन हैं हर्ष कुमार भनवाला और इसका मुख्यालय है मुंबई में। तो दोस्तों इसी के साथ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर, कौन सा केंद्र शासित प्रदेश कोविड नाइन्टीन मुक्त हो गया है? ऑप्शन है हमारे पास A Chandigarh, B Delhi, C Pondicherry और डी लद्दाख। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी लद्दाख। तो आइए जानते हैं इससे जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। दोस्तों बात करें यूनियन टेरिटरी लद्दाख की, यहाँ पर कोरोना वायरस का एक भी केस नहीं आया है, यानी फ्रेश केस नहीं आया तीन मई 2020 से। तो दोस्तों और जितने भी वहाँ पर जो 43 केसेस जो आए थे वो सभी के सभी रिकवर हो चुके हैं। और दोस्तों इसी वजह से लद्दाख को corona virus free union territory घोषित कर दिया है। दोस्तों बात करें लद्दाख की यूनियन टेरिटरी के रूप में 31 अक्टूबर 2019 को ये प्रभाव प्रभाव में आया दोस्तों। और वहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर की बात करें वो हैं राधा कृष्ण माथुर। तो दोस्तों इसी के साथ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
क्वेश्चन नंबर फाइव, भारतीय इस्पात संघ का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शन हैं A Neeraj Dhawan, B Dilip Oommen, C Ajay Tirkey और डी राजीव कुमार। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी दिलीप ओमेन को भारतीय इस्पात संघ का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। इसके अलावा बात करें दोस्तों नीरज धवन की, जो कि चीफ रिस्क ऑफिसर हैं किसमें? यस बैंक में। और इसी के साथ बात करते हैं दोस्तों अजय तिर्के की, जो कि सेक्रेटरी नियुक्त किए गए हैं ministry of women and child development. और दोस्तों राजीव कुमार की बात करें, ये चेयरपर्सन चुने गए हैं पब्लिक एंटरप्राइजेज सिलेक्शन बोर्ड में, यानी कि पीईएसबी में। और दोस्तों इससे पहले ये पूर्व में यानी कि फॉर्मर वित्त सचिव भी रह चुके हैं, फॉर्मर फाइनेंस सेक्रेटरी। तो इसी के साथ देखते हैं इससे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। दोस्तों दिलीप ओमेन से पहले जो वहाँ के जो प्रेसिडेंट थे इंडियन स्टील एसोसिएशन के, वो थे टीवी नरेंद्रन, जो कि टाटा स्टील के एमडी भी थे और उन्होंने दोस्तों रिजाइन दे दिया है प्रेसिडेंट ऑफ आईएसए। इसी वजह से दिलीप ओमेन को president of the Indian Steel Association चुना गया है। तो इसी के साथ चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सिक्स, अलीबाबा के सह संस्थापक जैक मा किस संस्थान के निदेशक मंडल से इस्तीफा देंगे? ऑप्शन हैं A SoftBank group, B Mizuho financial, C Mitsubishi corporation और डी सीएनआर ग्रुप। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए सॉफ्टबैंक ग्रुप। तो आइए जानते हैं इससे जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। दोस्तों अलीबाबा के को फाउंडर जैक मा, जो कि SoftBank board of directors भी थे, और दोस्तों इन्होंने यहाँ पर तेरह साल तक कार्य किया और दोस्तों अब इन्होंने इस्तीफा देने का निर्णय लिया है, जो कि इनका इस्तीफा 25 जून से प्रभावी होगा। दोस्तों इसके अलावा बात करें सॉफ्टबैंक ग्रुप की, तो उसमें ग्यारह डायरेक्टर्स थे यानी ग्यारह निदेशक थे और अब ये ग्रुप उसमें इस संख्या को बढ़ाने जा रहा है, जिसके साथ बोर्ड मेंबर्स की संख्या हो जाएगी तेरह। इसी के साथ कंपनी ने तीन नए नाम भी नॉमिनेट किए हैं डायरेक्टर्स के लिए। उनमें से दोस्तों चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर हैं Yoshimoto Goto, Cadence design system के सीईओ हैं लिपबू टेन और वासेडा बिजनेस स्कूल के प्रोफेसर हैं यूको कावामोटो। इसी के साथ दोस्तों बात करें सॉफ्ट बैंक के सीईओ हैं मासायोशी सोन और इसका मुख्यालय है मिनाटो सिटी टोक्यो जापान में। इसकी स्थापना हुई थी तीन सितंबर उन्नीस सौ इक्यासी में। तो दोस्तों इसी के साथ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
क्वेश्चन नंबर सेवन, डैश का Bundesliga primary football league Covid nineteen lockdown के बाद फिर से शुरू होने वाला दुनिया का पहला प्रमुख खेल कार्यक्रम बन गया है। तो हमें बताना है कि किस देश का ये फुटबॉल लीग है। ऑप्शन है A England, B Spain, C Uruguay और डी जर्मनी। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी जर्मनी। तो आइए जानते हैं इससे जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। दोस्तों बुंडेसलीगा जो प्राइमरी फुटबॉल लीग है जर्मनी में खेला जाता है, एक मेजर स्पोर्ट्स इवेंट है। और दोस्तों लॉकडाउन के बाद ये खेले जाने वाला पहला स्पोर्ट इवेंट बन गया है जो कि बड़े लेवल पर खेला जा रहा है। दोस्तों बुंडेसलीगा मीन्स होता है फेडरल लीग, जो कि फुटबॉल की लीग है। और दोस्तों ये खाली उसमें स्टेडियम में खेला जाएगा और खेल के दौरान दोस्तों जो प्लेयर्स होंगे उनको दो बार टेस्ट किया जाएगा और जितनी भी इसमें पार्टिसिपेटिंग टीम्स होंगी उन सभी को क्वारंटाइन भी रखा जाएगा। इसी के साथ दोस्तों बात करते हैं इस प्राइमरी फुटबॉल लीग की जो कि जर्मनी की है और ये जो गेम था शुरू हुआ था उन्नीस सौ तिरसठ में। तो दोस्तों इसी के साथ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर एट, हाल ही में मराठी लेखक और नाटककार डैश का निधन हो गया है। ऑप्शन हैं A Ratnakar Matkari, B Rudratej Singh, C Kishori Ballal और डी वी एल दत्त। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए रत्नाकर मटकारी, जो कि मराठी लेखक थे और साथ ही साथ नाटककार भी थे। इनका भी हाल ही में निधन हो गया है। बात करें दोस्तों रुद्रतेज सिंह की, जो कि बी एम डब्ल्यू ग्रुप के प्रेसिडेंट और सी ई ओ थे। और किशोरी बलाल की बात करें दोस्तों, ये कन्नड़ एक्टर थे, इनका भी निधन हो चुका है। और वी एल दत्त की बात करें दोस्तों तो ये फिक्की के फॉर्मर प्रेसिडेंट थे, इनका भी निधन हो चुका है। तो आइए जानते हैं इससे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। दोस्तों बात करें वेटरन मराठी राइटर और प्ले राइट रत्नाकर मटकारी की, जिनको कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव पाया गया था और इनका निधन हो गया है। इन्होंने बहुत सारे मराठी भाषा में प्लेज, शॉर्ट स्टोरीज और नॉवल लिखे हैं। दोस्तों मराठी साहित्य में काफ़ी अच्छा इनका योगदान रहा है। इनको नेशनल फिल्म अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है। इसी के साथ साथ इनको संगीत नाटक अकेडमी और साहित्य अकेडमी से भी सम्मानित किया जा चुका है। तो दोस्तों इसी के साथ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
क्वेश्चन नंबर नाइन, नरेडको का महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस हैं A Zubair Iqbal, B Sanjay Kothari, C Rajesh Goyal और डी शिखा शर्मा। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी राजेश गोयल, जिनको नरेडको का महानिदेशक नियुक्त किया गया है। बात करें दोस्तों जुबैर इकबाल की, जिनको जे एंड के यानी जम्मू कश्मीर बैंक का एमडी अपॉइंट किया गया है। इसी के साथ दोस्तों बात करते हैं संजय कोठारी की, जिनको चीफ विजिलेंस कमिश्नर अपॉइंट किया गया है। साथ ही साथ बात करते हैं दोस्तों शिखा शर्मा की, इनको गूगल पे का एडवाइजर नियुक्त किया गया है। तो आइए जानते हैं इससे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। सबसे पहले बात कर लेते हैं नरेडको की। Stands for National Real Estate Development Council. और दोस्तों इसके डायरेक्टर जनरल किसे नियुक्त किया गया है? राजेश गोयल जी को। इससे पहले वो चेयरमैन और एमडी थे हिंदुस्तान प्रीफैब लिमिटेड में, और उनको सैंतीस साल का अच्छा खासा एक्सपीरियंस है पब्लिक सेक्टर्स यूनिट्स का, और किसके तहत? Ministry of Housing and Urban Affairs के। National Real Estate Development Council की स्थापना की बात करें वो हुई थी उन्नीस सौ अठानवे में और इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में। तो दोस्तों इसी के साथ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question number ten, landing craft utility ship L C I N L C U L fifty seven को भारतीय नौसेना में डैश में कमीशन किया गया है। ऑप्शन हैं A Goa, B Port Blair, C Mumbai और डी विशाखापट्टनम। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी पोर्ट ब्लेयर, यानी कि landing craft utility ship I N L C U L fifty seven को पोर्ट ब्लेयर में कमीशन किया गया है। तो आइए जानते हैं इससे जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। दोस्तों बात करें इस लैंडिंग क्राफ्ट यूटिलिटी शिप की, जिसको तैयार किया गया है Garden Reach Ship Builders and Engineers Limited द्वारा, और ये अपनी श्रेणी का सातवां वारशिप है। इसका जो प्राइमरी रोल है वो दोस्तों ट्रांसपोर्टेशन और deployment of man battle tanks यानी कि युद्धक विमानों की तैनाती, और इसी के साथ साथ बख्तरबंद और जो बख्तरबंद वाहन है और सेना और जहाज़ से किनारे तक जो इक्विपमेंट्स हैं उनका ट्रांसपोर्टेशन सुनिश्चित करना है। बात करें इस श्रेणी का जो पहला विमान था, पहला वारशिप था, उसको कमीशन किया गया था मार्च 2017 में। इसी के साथ बात करते हैं चीफ ऑफ नेवल स्टाफ की, वो हैं एडमिरल करमबीर सिंह। तो दोस्तों अगर आपको ये हमारा वीडियो सेशन पसंद आया हो और ये वीडियो सेशन आपके लिए हेल्पफुल रहा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स टाइमली मिलते रहें। और इसी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा और comments कीजिएगा। और सभी से मेरी अपील है, लॉकडाउन के समय में निर्देशों का पालन करें, घर पर रहें, सुरक्षित रहें। और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में top ten current affairs के साथ।